Hello friends, I am Pankaj Mathpal, certified financial planner and chartered wealth manager. जैसा कि आपको पता है, कुछ समय पहले गवर्नमेंट ने government of India savings bonds इन्हें बंद कर दिया। इन बॉन्ड्स पर 7.75% का इंटरेस्ट मिलता है। जैसे ये बॉन्ड्स बंद हुए, सोशल मीडिया में कुछ comparison government of India bonds का SBI corporate bond fund के साथ ये सर्कुलेट होने लगा। तो क्या सच में government of India savings bond और SBI corporate bond fund ये कंपेरेबल हैं? तो आज इस वीडियो में हम इसी बात पे चर्चा करेंगे। लेकिन इससे पहले कि मैं इस चर्चा को आगे बढ़ाऊं, एक बार आपको फिर याद दिलाऊंगा कि यदि आपने हमारा YouTube चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि पिछले वीडियोस पर बहुत व्यूज आए, अच्छे व्यूज थे, आप लोगों ने उसको अप्रिसिएट किया, अपने कमेंट भी लिखे, लाइक भी किया, लेकिन उस हिसाब से चैनल के सब्सक्रिप्शन नहीं बढ़े हैं। तो इसके लिए मैं फिर से आपसे अपील करता हूं कि यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर सब्सक्राइब करें। तो जैसे कि हम बात कर रहे थे government of India savings bond और SBI corporate bond fund. तो जो government of India savings bond है, ये Government of India के बिहाफ पे आरबीआई इशू करता है। यहां पर जो रिटर्न्स हैं वो गारंटीड हैं। अगर ये बॉन्ड का रिटर्न 7.75% यानी बॉन्ड का बॉन्ड का जो इंटरेस्ट था वो 7.75% मिल रहा था, तो मतलब वो गारंटीड 7.75% मिलता रहेगा और 7 इयर्स की इसकी मैच्योरिटी है। क्योंकि Government of India issue कर रही है तो यहां पर डिफॉल्ट का रिस्क बिल्कुल भी नहीं है, आपका पैसा सेफ है। लेकिन अगर हम कंपेयर करें SBI corporate bond fund के साथ, तो ये बॉन्ड नहीं है बल्कि एक debt oriented mutual fund scheme है। और mutual fund स्कीम के जो रिटर्न्स होते हैं वो गारंटीड नहीं होते। ये डिपेंड करते हैं कि mutual fund ने जो आपसे पैसा लिया उसको कहां पर इन्वेस्ट किया है। और जो ये debt oriented mutual fund schemes होती हैं, ये आपके पैसे को दूसरे कॉर्पोरेट को या गवर्नमेंट को लोन देने के लिए यूज करते हैं। और स्पेशली अगर मैं बात करूं SBI corporate bond fund की, जैसा कि नाम से मालूम है कि Corporate Bond Fund है, तो एसबीआई Mutual Fund ने इस स्कीम में जो पैसा कलेक्ट किया उस पैसे को Public Sector Units, पीएसयूज को या फिर corporate houses को लोन देने के लिए यूज किया है। तो अगर आप portfolio देखेंगे SBI corporate bond fund का, तो उसमें आपको debentures, bonds या फिर गवर्नमेंट securities दिखाई देंगी, क्योंकि जब लोन दिया जाता है तो उसके बदले में जो पेपर मिलते हैं वो बॉन्ड्स, डिबेंचर या फिर ट्रेजरी बिल्स, इस तरह की securities होती हैं। तो SBI corporate bond fund के अंदर जो securities हैं, अंडरलाइंग securities हैं, आप देखेंगे कि वो या तो जीसेक है, गवर्नमेंट securities हैं, या लोन टू सेंट्रल गवर्नमेंट है, जो कि काफ़ी सेफ माना जा सकता है क्योंकि गवर्नमेंट को दिया हुआ है, और जो कॉर्पोरेट को दिया है वो भी AAA rated है। तो जो डेट securities होती हैं उनकी रेटिंग होती है, क्रिसल, इक्रा, बीडब्ल्यूआर, केयर, इस तरह की रेटिंग एजेंसीज इन securities को रेटिंग देती हैं। तो ये जो SBI corporate bond fund है, इसकी जो अंडरलाइंग securities हैं वो आप देखेंगे कि AAA rated हैं। तो यानी कि अच्छी कंपनीज को, अच्छे कॉर्पोरेट को SBI corporate bond fund का पैसा लोन पर दिया गया है। लेकिन अगेन मैं बोलूंगा कि returns guaranteed नहीं है। ये स्कीम 1 Feb 2019 को लॉन्च हुई थी। यदि inception से लेकर अभी तक के returns देखें तो ओवर 11% का return investors को मिला है, और लास्ट वन ईयर में स्कीम ने ओवर 10% return दिया है। लेकिन अगेन पास्ट return से इस बात की गारंटी नहीं है कि फ्यूचर के return भी सेम होंगे। अगर स्कीम में जो securities हैं उनका अगर यील्ड टू मैच्योरिटी देखते हैं, यानी कि जो बॉन्ड्स या debentures हैं उनका अगर मैच्योरिटी तक, जब तक वो securities की मैच्योरिटी होती है तब तक का return देखते हैं, तो उसके आधार पे आप कह सकते हैं कि स्कीम का return जो होगा वो करीब करीब सिक्स टू सेवन परसेंट के बीच में तो आने की उम्मीद है ही, plus depending on the interest rate ये ज़्यादा भी हो सकते हैं। तो जैसे कि लास्ट वन ईयर में टेन परसेंट का return आया है, उस हिसाब से return अच्छे भी आ सकते हैं, लेकिन returns guaranteed नहीं है।
अब कंपेयर करते हैं टैक्स के हिसाब से, क्योंकि जब आप एफडी में इन्वेस्ट करते हैं तो वहां पर टैक्स भी लगता है इंटरेस्ट के ऊपर, और हम आज कंपेयर कर रहे हैं government of India savings bonds के साथ में। तो जो government of India savings bonds हैं, टैक्सेबल बॉन्ड्स, वहां पर डेफिनेटली जो इंटरेस्ट आता है वो टैक्सेबल होता है, वो आपकी इनकम में जुड़ जाता है। यदि कोई इन्वेस्टर 30% tax bracket में है तो उसको 30% टैक्स के साथ 4% हेल्थ एंड एजुकेशन सेस भी लगेगा। तो एक्चुअली वो 30% 31.20% हो जाएगा। तो यानी कि यदि इन्वेस्टर को 7.75% इंटरेस्ट मिल रहा है और उसके ऊपर 31.20% का टैक्स लग जाए तो जो इफेक्टिव रिटर्न है वो सिर्फ 5.33% ही होगा। तो पोस्ट टैक्स रिटर्न 5.33% ही रहेगा। यदि इसको हम कंपेयर करते हैं SBI corporate bond fund के साथ, तो क्योंकि Corporate Bond Fund एक debt oriented mutual fund scheme है और Mutual Fund में शॉर्ट टर्म या लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन होता है, तो यहां पर यदि आप 3 साल से पहले, मतलब इन्वेस्टमेंट करने के बाद 3 साल से कम समय के लिए उसको होल्ड करेंगे और फिर बेच देंगे, तो वहां पर short term capital gain tax लगेगा, जो भी आपका कैपिटल गेन होगा उसके ऊपर, और वो सेम आपके इनकम में जुड़ जाएगा। तो आप की जो भी इनकम है उस हिसाब से आपको टैक्स चुकाना होगा। लेकिन यदि आप 3 साल से अधिक समय के लिए यहां पर इन्वेस्टेड रहते हैं, और अगर हम Government of India bond के साथ कंपेयर कर रहे हैं, तो क्योंकि government of India savings bonds जो हैं वो क्योंकि 7 इयर्स की मैच्योरिटी वाले हैं, तो डेफिनेटली हमें कंपेयर करना चाहिए कि यहां पर भी अगर SBI Corporate Bond में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो 7 इयर्स के लिए इन्वेस्ट कर रहे हैं, तो यहां पर जो आपका कैपिटल गेन होगा वो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन होगा, और लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन के ऊपर आपको जो टैक्स लगता है वो 20% लगता है। आप चाहे 5% tax bracket में हो, चाहे आप हाईएस्ट 30% tax bracket में हो, आपको जो टैक्स लगेगा वो कैपिटल गेन के ऊपर 20% लगेगा, और 20% plus 4% health and education cess यहां भी रहेगा।
लेकिन ध्यान देने की बात यह है कि जब हम कैपिटल गेन कैलकुलेट करते हैं, लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन, तो वहां पर कॉस्ट इन्फ्लेशन इंडेक्स का बेनिफिट मिलता है। यानी कि मान लीजिए आपने एक लाख रुपए इन्वेस्ट किए और वो बढ़कर सेवन इयर्स में टू लाख रुपीस हो गए, तो आपका एक्चुअल प्रॉफिट तो टू लाख हुआ। लेकिन कैपिटल गेन कैलकुलेट करने के लिए पहले हम जो कॉस्ट इन्फ्लेशन इंडेक्स है, गवर्नमेंट हर साल इन्फ्लेशन के हिसाब से ये cost inflation index number issue करती है, तो उस हिसाब से मान लीजिए अगर हम देखेंगे कि एक लाख रुपए इन्वेस्ट किया था, लेकिन इंडेक्स कॉस्ट जो है उसकी वन लाख फिफ्टी थाउजेंड रुपीज हो गई सेवन ईयर्स में, और आपने रिडीम किया इसको टू लाख पर, तो प्रॉफिट आपका वन लाख हुआ था, लेकिन जो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन होगा वो सिर्फ फिफ्टी थाउजेंड रुपीज का होगा। तो जो ट्वेंटी परसेंट आप टैक्स पे कर रहे हैं, long term capital gain tax pay कर रहे हैं, वो आप सिर्फ फिफ्टी थाउजेंड के ऊपर करेंगे, ना कि पूरे वन लाख के ऊपर। तो इस हिसाब से जो आपका इफेक्टिव टैक्स आता है वो काफी कम हो जाता है। तो डेफिनेटली अगर हम पोस्ट टैक्स रिटर्न्स के हिसाब से बात करें तो डेट ओरिएंटेड Mutual Funds, या यहां पर हम बात कर रहे हैं SBI corporate bond fund की, तो डेफिनेटली उसके रिटर्न पोस्ट टैक्स बेहतर होंगे यदि स्कीम परफॉर्म अच्छी करती है। यानी कि यदि SBI corporate bond fund का रिटर्न 7.75% पर एनम रहता है, जो कि Government of India बॉन्ड के बराबर होगा, तो भी पोस्ट टैक्स रिटर्न जो होंगे वो SBI corporate bond fund के बेटर होंगे। लेकिन अगेन क्या ये कंपैरिजन सही है? तो मैं बोलूंगा कि दोनों का कोई कंपैरिजन नहीं है। Government of India bonds जो हैं वो आपको Guaranteed returns देते हैं, हालांकि बॉन्ड्स अभी बंद हो चुके हैं, लेकिन अगर आप लोगों ने इन्वेस्ट किया हुआ है तो वो जो बॉन्ड्स हैं वहां पर रिटर्न्स गारंटीड मिल, मिलेंगे। लेकिन Mutual Funds में रिटर्न्स गारंटीड नहीं होते हैं। तो ये दोनों को आपस में कंपेयर करना या ये तुलना करना कि दोनों एक जैसे हैं, ये बिल्कुल गलत होगा। लेकिन हां, इन्वेस्टमेंट का ये भी एक अच्छा ऑप्शन है। और क्योंकि जैसे मैंने बताया कि SBI corporate bond fund का जो portfolio है वो अच्छा है, उस हिसाब से आप थोड़े पैसे को वहाँ पर भी इन्वेस्ट कर सकते हैं। लेकिन जब भी इन्वेस्टमेंट करें ये बात जरूर ध्यान रखें कि mutual fund में जब इन्वेस्टमेंट करते हैं तो वो सब्जेक्ट टू मार्केट रिस्क होता है। मार्केट में बहुत सारी सिचुएशंस होती हैं जहां पर कि डिफ़ॉल्ट होने के चांस भी हो सकते हैं। सिक्योरिटीज़ जो भी जहां पे इन्वेस्टमेंट किया हुआ है उसका फ्यूचर में किसी वजह से उसकी वैल्यूएशन कम हो सकती है। तो आप जब भी इन्वेस्टमेंट करें तो सोच समझ के करें। इसके लिए ये बहुत ज़रूरी है जानना कि जो भी डिसीजन लिया जाए वो इन्फॉर्म्ड डिसीजन हो। तो ये जानकारी जो मैंने आपके साथ शेयर की, यदि आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और साथ ही अधिक से अधिक इसको शेयर भी करें और कमेंट बॉक्स में अपने कमेंट जरूर लिखें। आपके कोई क्वेरीज हों तो आप जरूर वहाँ पे पोस्ट करें। मैं कोशिश करूँगा कि आपकी जो क्वेरीज हैं उनके आंसर दूं। यदि आपने हमारा यूट्यूब चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको जरूर सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिले, सबसे पहले आप उस वीडियो को देख पाएं। इसी तरह की जानकारी के साथ फिर आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। जय हिंद।
Mutual fund investments are subject to market risks. Read all scheme related documents carefully.